Hello guys, welcome back to my channel. You are watching Technik India. आज की वीडियो होने वाली है about the brand new iOS 17.1.1। तो ये नया लॉन्च हो चुका है, इस समय करंटली मैं update कर चुका हूँ। बिल्ड नंबर कुछ ऐसा है इस पर्टिकुलर iOS 17.1.1 का। इसके अंदर बहुत ज़्यादा यहाँ update आपने को देखने को नहीं मिल रही है। आपको 300 MB समथिंग की update आई है और ये कुछ update है जो कि यहाँ क्लियरली मेंशन है। तो यार update से पहले बताना चाहूँगा कि आज की वीडियो का टॉपिक ये होने वाला है कि क्या आपको update करना चाहिए in your brand new 15 series, जिससे मैं रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ, और एक और ये प्रो है। इसके अलावा 13, 14 पुरानी जो भी सीरीज़ है, प्रो सीरीज़ है, इन सब में update करना चाहिए या नहीं करना चाहिए वो हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना, Instagram, Telegram, WhatsApp group join करना for loot deals and update. तो सबसे पहले बताना चाहूँगा कि यार update बहुत ज़्यादा खास नहीं है, सिर्फ कुछ ही चीज़ों के लिए स्पेसिफिक बहुत ही अर्जेंट ये रिपोर्ट ये निकाली गई है, बिना किसी बीटा update के डायरेक्टली रिलीज़ करी गई है। उसका रीज़न था क्योंकि बहुत ही मेजर इशू आ रहा था BMW कार्स के अंदर, और उस कार्स के अंदर NFC की वजह से ना, NFC में प्रॉब्लम क्या आ रही थी कि NFC की वजह से अगर आप वायरलेस चार्जिंग कर रहे थे किसी भी BMW car में तो उसके अंदर आपकी NFC चिप ही डैमेज हो रही थी और आप एप्पल पे नहीं पे कर पा रहे थे और बाकी सारी चीज़ें भी इशू क्रिएट हो रहा था। तो यहाँ पे जो फिक्स हुआ है वो इसके अंदर ये है, in rare circumstances Apple Pay and other NFC feature may become unavailable on iPhone 15 model after wireless charging in certain cars. तो इसके इसके रिगार्डिंग बग फिक्स हुआ था, तो NFC चिप में कोई इशू आ गया था जो कि इन्होंने फिक्स कर दिया है। इसके अलावा weather lock screen widget may not correctly display snow. तो बेसिकली क्या था, सिर्फ स्नो रिलेटेड इशू था। अगर यहाँ वेदर अगर आपका डिस्प्ले रहता है तो वहाँ पे आपको स्नो वाली चीज़ मेंशन नहीं हो रही थी, जो कि इंडिया में तो बहुत ही कम ही लोगों को यूज़ होता होगा। तो टेक्निकली अगर आप BMW use नहीं कर रहे हैं और अगर आपके पास स्नो नहीं है आपके एरिया में और आप वेदर विजिट नहीं करना चाह रहे हैं, तो मेरे हिसाब से आपको ये update करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Update में कोई एज सच update आई नहीं है स्पेसिफिकली। अगर आपका फ़ोन वारंटी में है, लेट से अगर आप यूज़ कर रहे हैं कोई iPhone 15 सीरीज़ का फ़ोन, ब्रांड न्यू 14 आपने बिग बिलियन डेज़ में ख़रीदा है, इनमें से कोई फ़ोन है तो आप डेफिनेटली update करें। बट अगर आपके पास ओल्डर आईफोन है, जैसे iPhone 13 है, यहाँ पे पास 13 प्रो है, इसमें मैं रिकमेंड नहीं करता क्योंकि ऑलरेडी green screen की वजह से बहुत इश्यूज़ यहाँ पे काफ़ी सारे फ़ोनों में रिपोर्ट करे गए हैं। फालतू में एक छोटा सा अपग्रेड जो आपकी हेल्प ही ना करे वो update करके मेरे हिसाब से इशू को क्रिएट करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा मुझे इस टाइम पे। तो मेरी रिकमेंडेशन सिर्फ इतनी है, अगर आप हैं कोई ऐसे बंदे या जिसका फ़ोन है वारंटी में या ब्रांड न्यू फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तभी आप update करें, अदरवाइज़ अगर आप BMW यूज़ कर रहे हैं तो update करें, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत नहीं है इस पर्टिकुलर update की। Update इतना ही था, तो इसलिए वीडियो भी इतनी रखेंगे, ज़्यादा टाइम पास नहीं करेंगे। चैनल पर नहीं तो ज़रूर चैनल सब्सक्राइब करना, Instagram, टेलीग्राम फॉलो करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, thanks so much watching, bye. और कोई यार वीडियो आपको चाहिए हो ना स्पेसिफिकली तो कमेंट डाउन बिलो, मैं उसकी वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा। बाय।